हेलो ब्यूटीफुल पीपल, कैसे हैं आप सब। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक ऐसे स्किन केयर प्रोडक्ट का रिव्यू जो हमारे स्किन केयर पे बहुत ही ज़्यादा मस्ट है, बट हम सब जो है उसे इग्नोर मार देते हैं क्योंकि हमें उसकी जो इम्पोर्टेंस है वो ठीक से पता नहीं है। ओके, सो ये प्रोडक्ट जो है आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सबसे पहले जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है स्किन की वो होती है ओपन पोर्स की प्रॉब्लम। स्किन जो है हमारे पोर्स से ही बना होता है, लेकिन जब पोल्यूशन, डस्ट, केमिकल्स, धूप, एजिंग, ये सारी चीज़ें होती है तो स्किन पे इफ़ेक्ट पड़ता है, क्योंकि ये जो पार्ट होता है हमारा वो बहुत ही ज़्यादा sensitive होता है और कोई भी चीज़ से बहुत जल्दी इफ़ेक्ट करता है इस पर। आज हम बात करेंगे प्लम का Bulgarian valley face toner with rose water and with hyaluronic acid and this is fragrance free. So अगर आप इसको चेक कर पा रहे होगे तो मैंने यहाँ तक यूज़ किया है, ऑलमोस्ट वन मंथ मैंने यूज़ किया है ये प्रोडक्ट। थोड़ा सा ही लगता है, आपको ज़्यादा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और फेस पे बहुत जल्दी ही एब्जॉर्ब हो जाता है। इसकी जो ये यहाँ पे लिखा है ये फॉर ऑल स्किन टाइप्स के लिए है। यहाँ पे लिखा है कि इसमें जो है ये स्किन को जो है टोन करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है, रीजनरेट करता है और स्किन के जो पोर्स को है यहाँ पे लिखा है टाइटन पोर्स। तो बहुत सारे टोनर्स मार्केट में अवेलेबल है जो आप ट्राई कर सकते हैं। पोर्स होगी तो आपको उसको मिनिमाइज़ करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है, जैसे कि आपको सबसे पहले तो आपको जो है ना अच्छा वाला जो है प्राइमर यूज़ करना पड़ता है जिससे पोर्स आपके मिनिमाइज़ हो जाए। लेकिन वो सब क्या है, वो सब फॉर द टाइम बीइंग है। अगर आप जब मेकअप यूज़ कर रहे हो तब आपको ये सब करना होता है, बट जब आप नॉर्मली जस्ट आप मॉइस्चराइजर सनस्क्रीन लगा के कहीं भी जाते हो और आपका जो ओपन पोर्स है वो दिखने लगता है और वो ज़्यादा ही लोगों के नज़र में आता है, तो उसमें क्या होता है ना, तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, अच्छा बिल्कुल नहीं दिखता। तो उसको मिनिमाइज़ करने के लिए लोग टोनर यूज़ करते हैं। सो टोनर भी जो है आपको एक दो दिन में रिजल्ट नहीं देगा, आपको ऑलमोस्ट उसको फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ से ऊपर आपको यूज़ करना है, तो वो धीरे धीरे करके रिजल्ट देगा। बिकॉज ओपन पोर की प्रॉब्लम बहुत जल्दी तुरंत झट से सॉल्व नहीं होती, उसमें आपको टाइम देना पड़ेगा। आपकी पिगमेंटेशन है, आपको कुछ है तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। लेकिन जो ओपन पोर्स की प्रॉब्लम, इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा आपको ध्यान देना पड़ेगा। ये जो टोनर है, अब इसके बारे में बात करेंगे कितना इफेक्टिव है। सो, ये टोनर जो है मैंने यूज़ किया, वन मंथ यूज़ किया, अभी भी यूज़ कर रही हूँ इसको। इसको मैं डे टाइम और नाइट टाइम यूज़, इसका जो है नोज़ल आप इसको स्प्रे कर सकते हो, ठीक है। और इसका इस पर जो है ना बिल्कुल भी फ्रेगरेंस नहीं है। आप देखो पहले जो होता है ना, जब हम लोग कॉलेज के टाइम पे थे या फिर स्कूल के टाइम पे, तो रोज़ वाटर जो है, अभी भी रोज़ वाटर का जो इम्पोर्टेंस है वो सबको पता है कि रोज़ वाटर कितना इंपॉर्टेंट है स्किन। आप रोज़ वाटर को सिर्फ यूज़ करोगे तो वो ज़्यादा हेल्पफुल नहीं होगा। उसको अगर यहाँ पे दिख रहा है कि ये रोज़ वाटर के साथ बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स किए गए हैं जो स्किन को हाइड्रेट करेंगे, पोर्स को टाइट करेंगे और आपकी जो स्किन को जो है ना टोन करेंगे। सो ये सारे इंग्रेडिएंट्स अगर रोज़ वाटर के साथ मिक्स हो जाए तो ऑब्वियसली इसका जो इफ़ेक्टिव जो है ये और भी ज़्यादा हो जाएगा और ये आपको आपको जो लॉन्ग रन में आपके स्किन को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। ये प्रोडक्ट मुझे पसंद आया। बात कर लेते हैं ओपन पोर्स पे ये कितना काम किया। तो ये जैसे कि आप देख रहे हो ओपन पोर्स मेरे अभी भी है, पोर्स पूरी तरह से गए नहीं है, लेकिन हाँ इसने थोड़ा सा जो है पोर्स पे काम किया है। और तो आप इसे मेकअप के नीचे, आप अपने मॉइस्चराइज़र के नीचे, आप इसे नाइट टाइम, डे टाइम आप इसे कभी भी यूज़ कर सकते हो। या फिर आपने कभी भी आपको कुछ भी लगाने का मन नहीं है, आपको सिर्फ फेस वॉश करके अगर आपकी फ्रेश स्किन को जो है फ्रेश ग्लोई दिखाना है तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। ये इतना इफ़ेक्टिव है। और बात कर लेते हैं कि इसकी प्राइस के बारे में। तो इसकी जो एमआरपी है वो two hundred and twenty five rupees है। मैंने नियरेस्ट स्टोर से लिया है, आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हो। ऑनलाइन जो है ये आपके मैक्सिमम सारे नायका में और फिर आपके पर्पल की वेबसाइट में, मिंत्रा में, आप कहीं भी चेक कर सकते हो, आपको डिस्काउंटेड प्राइस में ये मिल जाएगी। और इसकी जो मैन्युफैक्चर डेट है ये use before twenty four months, यानी कि ये जो डेट है इलेवन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की है, ट्वेंटी फोर मंथ्स की इसकी वैलिडिटी है। और इसके जो जो इंग्रेडिएंट्स है, यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स के सारे लिस्ट जो है वो मेंशनड है, तो आप चेक कर सकते हो। और पैराबेन फ्री है ये, और इसमें जो है ये no animal ingredients, hundred percent vegan product है, नो हार्मफुल केमिकल्स, और ये सारे जो बेनिफिट्स है इसमें दिए गए हैं। आपको स्किन को बिल्कुल भी इरिटेट नहीं करेगा। आप किसी भी स्किन टाइप के हो, sensitive हो, कॉम्बिनेशन हो, ड्राई हो, ऑयली हो, आप सारे स्किन टाइप वाले इसे बेझिझक यूज़ कर सकते हैं। और इसकी इसकी जो क्वांटिटी है वो हंड्रेड एम एल है। वन मंथ में आपने आप देख सकते हो तो यहाँ तक यूज़ हुआ है, यानी कि हाफ बॉटल यूज़ हुई है। तो ये और एक मंथ मेरा चल जाएगा, यानी कि टू मंथ्स आराम से ये two hundred and twenty five rupees में तो बिल्कुल ही सस्ता पड़ा अगर आप टू मंथ्स इसे आप इसे यूज़ कर सकते हो। सो, ये रही आ, इसकी जो है आ, इसका रिव्यू। सो आप इसे एक बार ज़रूर चेकआउट करना। और टोनर को प्लीज़, कोई भी टोनर को, ये नहीं कह रही हूँ कि आपको ये टोनर ही यूज़ करना है, बट आप कोई भी टोनर को अपने स्किन केयर में ज़रूर इंक्लूड करना, because that is really really important. आपके स्किन को इवन करता है, आपकी स्किन को टाइट करता है और आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा फ्रेश और ग्लोई बनाता है, और ऑब्वियसली पोर्स के लिए तो इफेक्टिव है ही। सो, ये रहा इसका रिव्यू। अगर आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा तो please like share and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।